प्रत्यों की विद्याथियों आजपुना गुरुकुल की ओनलाइन कच्छाओं में आप लोगों काता है दिल से स्वागत है विगर्द कच्छाओं में हम लोग मौलिक अधिकारों के बारे में जनकारियां प्राप्त कर रहे थे और आपने जाना था सन्वेधानिक उपचारों के अधिकार के बारे में मैंने आपको बतलाया था कि बाबा सहाब डॉक्टर भीमलाव अमबिटकर जिते भारति सन्वेधान का पिताया जनक भी कहा जाता है जो प्रारूप समीती के अध्यर्श भी थे स्वतंद भारत के का अधिकार भारति सन्वेधान की आत्मा है है ना बहुत बहुत इंपरेंट है साथ साथ उन्होंने यह भी कहा था कि यदि मुझे कहा जाए कि सभी मौलिक अधिकारों को हटा दिया जाए और केवल एक अधिकार को रखने की बाप कही जाए तो उन्होंने कहा था कि मैं सन् प्रधानिक उप्चारों के अधिकार को जो कि अनुच्छेद 32 से 35 में हैं चर्गन पिछली कक्षाओं में आपने ये भी जाना था कि अनुच्छेद 32 के तहट सरोच नले और अनुच्छेद 226 के तहट उच नले पांच प्रकार के जीड़ सिया आदेज जारी करती है जिसमें आपने पिछली कक्षाओं में जाना था बंदी प्रतक्षी करन चर्गन हैब्यस कॉर्पस रीट जो की बंदी प्रतक्षी करन के नाम से जानी जाती है ये रीट आखिर किन पदस्थितियों में जादी की जाती है ये आदेज सरोच नाले या उच नाले द्वारा किन पर स्थितियों में जारी किये जाते हैं चादगन पुलिस यदि किसी बैक्ती को गिरफतार करती है तो पुलिस का या परमकतव है कि उस गिरफतार बैक्ती को 24 घंटे के अंदर नाले में मजिस्टेट के समझ प्रस्तू करना होगा लेकिन 24 घंटे के अंदर ही प्रस्तूत करना होगा ये और ना नहीं है आपको याद रखना है तो कि भूल जाएंगे तो फिर आपकी हाथ से निकल जाएगा भूलना नहीं है याद रखना है कि चीजों को तो 24 घंटे के अंदर गिरफ़तार वैक्ती को पुलिस न्याले में मजिस्टेट के सामने प्रस्तूत करेगी प्रत्यों की विद्याथियों तो इसे कहा जाता है बंदी प्रत्यक्षी करन बंदी को प्रत्यक्ष तोर पर प्रस्तूत करो न्याले कहता है किसे पुलिस पदाधिकारी को अगर पुलिस असा नहीं करती है तो क्या होगा उस पुलिस पदाधिकारी के खिलाफ न्याले कठोर कदम उठाएगी और उसे डंड देगी यही बंदी पत्तक्षिकरन रेट है जिसे आपने पिछली कक्षाओं में बहा था आज हम लोग जानेंगे छादगन इसी कितार दूसरे रेट के बारे में जिसका नाम है परमादेश क्या है छादगन परमादेश पले इसको समझ लेंगे जान लेंगे तत्योक्ता परिक्षाओं में क्या सवाल आते हैं उसे जान लेंगे उसके बाद हम लोग इसे जो है लिखने की करवाई करेंगे छादगन इसमें भी नाम चीपा हुआ है परमादेश सर्वोचनले या उचनले आदेश देती है है ना किसे ऐसे सरकारी पड़ाधिकारियों को जो अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूर्ण निस्ठा और इमानडारी के साथ नहीं कर रहे हैं छादगन यदि कोई भी सरकारी पड़ाधिकारी चैहों DC हों SP हों थानेदार हों नगर निगम के प्रसाशक हों है ना यदि वो अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूर्ण निस्ठा और इमानदारी के साथ नहीं कर रहे हैं तो नियाले इसी रीट के माध्यम से उन्हें कहती है कि क्यों ना आपके खिलाब कठोर कारवाई की जाए कारन बताओ नोटिस जारी किया जाता है उनके खिलाब और उन्हें कहा जाता है कि आपके खिलाब यह कारवाई की जाएगी आप अपने कर्तव्यों का निर्वहन पुन निस्ठा और इमानदारी के साथ नहीं कर रहे ह इसलिए आपके खिलाफ क्यों न कारवाई की जाए और न्याले उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी करती है और संतुष्ट दायक जवाब नहीं मिलने पर न्याले उन्हें डंड भी देती है। कि प्लीज आप अफायार दर्ज कीजिए वो बैक्ति मुझे थमकी देता है वो बैक्ति में साथ गलत भहवार करता है लेकिन ठानेदार आपका अफायार लाउंच नहीं करता है आपका अफायार दर्ज नहीं करता है है ना ऐसी स्थिति में आप सरोच नले या उच नले में ए आखिर तुम जो वेतन उठाते हो, वो किस कत्तव के लिए उठाते हो, तुम्हारा काम क्या है, पुलिस सब्द का अध क्या होता है, पुलिस सब्द का अध होता है, पुरुशाथी, पूसे, लिसे, लिपसाधीत, सासे सहयोगी, तो तुम जब पुरुशाथी ही नहीं हो, लि इस पदाधिकारी को उसके कर्तव का एहसास कराती है और उसे चिताउनी देती है कि यदि दुबारा तुम्हारे खिलाप ऐसे सिकायत आई तो तुम्हें पद से हटा दिया जाएगा छदगन यभी अपने आप में एक बहुत ही महत्पून रिठ है जो कि सालजनिक पदाधिकारी को है ना सरकारी पदाधिकारी को उनके कतव्य को इमानदारी पुरवक नहीं करने पर सरोचनले या उचनले के द्वारा जारी की जाती है इसे विछदगन आप उठान रखना होगा बहुत बहुत इंपरणेट है इसलिए नाम में ही चादगन देखिया चिपा हुआ है परमादेश परमादेश देती है नियाले किसे सालजनिक पदाधीकारियों को सरकारी पदाधीकारियों को कि आप अपने कतव्य का निर्वहन कुल निस्ठा और इमानदादी के साथ नहीं कर गए है आपको करना चाहिए आपको सरकार इसी का वेतन देती है आपको सरकार ने इसी लिए नियुक्त किया है यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो हम आपके खिलाब कठोर डंडात्मक का रवाई करेंगे यहीं कहलाता है परमादेश जिसे आप कुछ अद्गन याद रखना होगा बहुत इंपारेंट कुछन है बत्युक्ता परिक्छा में कुछ रेगा यदि कोई सावजनिक पदाभीकारी अपने कर्टम्यों का निर्वहन कुन निस्ठा और इमानदादी के साथ नहीं करता है तो सरोच नाले या उच नाले किस लीट के माध्यम से उसे ऐसा करने को कहती है और उस पर टंड का प्रावधान करती है तो आपको लगाना होगा परमादेश परमादेश लीट के तहर ये किया जाता है शर्गन बहुत ही हिट कोशन है जब अदर सुप से आता है फिर आप से कुछ हैगा परमादेश क्या है अपसन देगा गिरफटार बैक्ती को 24 घंटे के अंदर न्याले में प्रस्तूत करना दूसरा अपसन देगा सरकारी पद पर बैठे हुए बैक्ती द्वारा अपने कर्तव का दिर्वहन निष्ठा और इमानदारी पुरुवक नहीं करना किसी भी गलत तरीके से सरकारी नौकरी की प्राप्ती करना चोथा देगा इनमें से कोई नहीं तो अब क्या लगएग अशादगन क्या जवाब होगा आपका आपका जवाब होगा नंबर दो है ना कि सरकारी प्राधी कारियों द्वारा अपने कर्तव का निष्ठा पुरुवक इमानदारी पुरुवक पालन नहीं करना ही परमादेश है इसको आपको ध्रान रखना होगा यह अभी प्रत्योक्ता पर एक च्वाँ में कई बार कुछा जा चुका है छादगन इसलिए इसको आपको पैने निगाहे रखनी होगी एक अक्चीजों को गौर करना होगा एक अक्चीजों को मनन करना होगा एक अक्चीजों को याद रखना होगा पहने निगा है आपकी होने चाहिए दूसरी बात जो आपको धान देनी होगी याद रखना होगा मनन करना होगा और एकट चीजों को गवर करना होगा छगन तीसरे रिट के और हम लोग आ रहे हैं धान देजेगा अधिकाल प्रिक्छा लेकिन इस रिट को समझने के पहले परमादेश को हम लोगों को लिखना है जो कि हम लोग जो है अभी लिखने की कालवाई करेंगे चाहद गन लाल या हरा कलम जिससे आपकी हेडिंग बनेगी परमादेश और ब्लू या ब्लैक पिन से आपको नोर्स लिखना है हेडिंग आपने मना लिया परमादेश अंग्री जी भी लिखेंगे चाहद गन मैं ना मस अंग्री जी पूल देता है बहुत बार अंग्री जी को भी मजबूत रखना है प्रतियों की विद्याथियों वन्हा प्रतियुकता पर एक्छों में पता चला कि अंग्री जी की कमी के करण आप जो है सफल नहीं हो पाएंगे मैं नमस आपने लिख लिया परमादेश लिखे यदि कोई सरकारी पदाधिकारी यदि कोई सरकारी पदाधिकारी अपने कतव्यों का निर्वहन निष्ठा एवं इमानदारी के साथ नहीं करता है तो सरवोच न्याले या उच्छ न्याले परमादेश रीट के माध्यम से इन्वाइट कौम में रखी का छटगन परमादेश को इन्वाइट कौम अनलाईन लाल कलम परमादेश रीट के माध्यम से उसे कारण बताओ नोटिस जारी करती है एवं संतुष्टी दायक जवाब नहीं मिलने पर संतुष्टी दायक जवाब नहीं मिलने पर डंड देती है हो गया छदगन? बहुत बहुत इंपर्टेंट है ये तो इससे याद रखना है है ना अगले देट के और आजाएंगे छदगन हैडिंग मनएगा लाली आहरा कलम से अधिकार प्रिक्छा को वाडंटो अंगले जी भी लिखेंगे इसका को वाडंटो हो गया हेडिंग आपका? हाँ आप समझेगा इसको छदगन ये रीट जो है ये आप लोगों के लिए प्रत्योगी विद्यातियों के लिए भी एक बहुत बहुत संदेश देता है एक सबग देता है क्या है छदगन इसको समझेए और क्या इससे पत्युक्ता प्रिक्छों में सवाल आएंगे इस पर पैने निगाए आपकी मैं चाहता हूँ छदगन गौर करेंगे है क्या अधिकार प्रिक्छा? यहां पर भी नाम में ही आच्छिपा हुआ है अधिकार प्रिक्छा, प्रिक्छा का पूछना है न शदगन इसके तहर ऐसे सरकारी पर अधिकारी जिनोंने गलत संसाधनों के द्वारा गलत तरीके से गलत जाती प्रमान पत्र बना कर गलत उम्र प्रमान पत्र बना कर गलत जन्म प्रमान पत्र बना कर या अन्य किसी भी गलत संसाधनों का इस्तेमाल कर सरकारी नौकरी को प्राप्त किया है तो न्याले उससे पुष्टी है कि तुम किस अधिकार से इस पड़ पर बैठे हुए हो जबकि तुम इसके योग्य नहीं हो तुमने गलत तरीकों का इस्तेमाल किया है तुमने गलत संसाधनों का इस्तमाल किया है तुमने सन्मिधान का मजा को आया है तुमने सन्मिधान के साथ धोका धरी और चिटिंग की है है ना और तुमने इस सरकारी नौकरी को प्राप्त किया है और न्याले उसे कारण बताओ नोटिस तो जारी करती ही है उस पर डंडात्मक करवाई करती है और उसे कठोर डंड प्रदान करती है छद्गन ये आपके लिए भी एक सबक है नहीं मिले सरकारी नौकरी नहीं कोई गुरेज नहीं स्वध ने आपको यदि भेजा है तो वो आपके लिए संशाधन उपलब्द कराता है नहीं होगा तो हम खेतों में मजदूरी करेंगे है ना खेतों में क्रशी का कारे करेंगे हल पैल चलाएंगे है ना और खेतों को सीचेंगे क्रशी का कारे भी एक बहुती पावन कारे है जिससे पूरे देश का पेड़ होता है छद्गन नहीं होगा तो हम मजदूरी करेंगे, नहीं होगा तो हम और भी कई जो है अच्छे कारे हैं जिसे करके हम अपने जीवन यापन कर सकते हैं, जीवन का गुजारा कर सकते हैं, लेकिन छदगन यदि आपने गलत तरीके से कोई भी सरकारी नौकरी प्राफ्ट की, किसी ने कोई बाजार में आपको ब्रोकर किसम कार्मी मिल गया, कि चलो हम तुमको एससी का नौकरी दिलवा देंगे, दरोगा का नौकरी दिलवा देंगे, रेलवे का नौकरी दिलवा देंगे, जेपिसी दिलवा देंगे, यूपिसी दिलवा देंगे, इतना लाक रुप्य तुमको कैसे आपके जाती प्रमान पत्र को बदल दिया गया, आपके उम्र प्रमान पत्र को बदल दिया गया, आपके जन्म प्रमान पत्र को बदल दिया गया, और इस तरीके से चिटिंग करके आप नोकरी को प्राप्त किये हैं। घ्रिनित नजरों से देखा जाएगा, आपके पूरे परिवार की पतिष्ठा धूमिल हो जाएगी, कि आप ऐसा चाहते हैं, कभी नहीं, छदगन, कभी भी नहीं, कभी इन ब्रोकर्स के चक्कर में न पढ़ें, कभी इन दलालों के चकर में न पढ़ें, सरकारी नोकरी जब भ खम पर प्राप्त करें छदगन, अपने जुनून के बल पर प्राप्त करें, पतिभा जिन में होती है, वह निश्चित तोर पर अपने आपको इस्थापित करते हैं, ये दिहास का वाह है, इसलिए पतिभा के बल पर, अपने जुनून के बदल पदूलर, अपने प्रक्ति के बदोलत नोकरी को प्राप्त करें चादगन गलत संसाधनों का कभी भी इस्तमाल ना करें there is no shortcut of success, shortcut का कोई भी सकसेस नहीं होता है यानि success का कोई भी shortcut नहीं होता है चादगन ये ध्यान रखेंगे चादगन ये अधिकार विक्षा आपके लिए भी एक सबक है आपके लिए भी एक संदेश है कि आप कभी भी गलत तरीकों का गलत संसाधनों का इस्तमाल न करें ये सबक को आपको चादगन ध्यान रखना होगा बहुत बहुत important है ये भी प्रत्युक्ता परिक्षाओं के लिए इस पर भी आपको पैने निगाहरक नहीं होगी इसे भी ध्यान रखना होगा और आपको ये सबक को भी याद रखना होगा ध्यान देजेगा चादगन क्या सवाल पुछे जाएंगे चादगन गवर करेंगे सवाल पुछेगा यदि कोई सरकारी पदाधीकारी गलत संसाधनों का परिवोग कर गलत दस्तावेजों के माध्यम से सरकारी नौकरी की प्राक्ति करता है तो उसे न्याले किस रीट या आदेश के माध्यम से डंड देती है या कारण बताओ नोटिस जारी करती है चादगन आपका अपसर में देगा बंदी प्रत्यक्षी करन दुस्ता देगा परमादेश तिस्ता देगा अधिकार प्रिक्षा चोथा देगा इन में से कोई नहीं क्या लगाईगा चादगन नमबर तीन अधिकार प्रिक्षा है ना कि आखिर तुम किस अधिकार से इस पर बैठे हो जबकि तुम इसके लायक नहीं थे है ना चादगन तुमने उमर पर आपको छुपा लिया तुमने अपनी जाती को बदल दिया नौकरी प्राप्त करने के लिए तो ये सब गलत तरीकों का कभी बे इस्तमाल ना करे चादगन यहीं यह रीट कहती है कि आखिर किस अधिकार से तुम बैठे हो जबकि तुम इसके काबिल नहीं थे प्रिच्छा मतलब होता है पूछना अधिकार यानि कि तुम किस अधिकार से इस गर्दी पर बैठे हो जबकि तुम इसके लायक नहीं थे यह कौन पुष्टा है नियाले पुष्टी है उस पदाधिकारी से जो कि गलत संसाधनों को साध्य मानकर गलत संसाधनों का इस्तेमाल करके नौकरी की प्राप्टी करता है इसलिए यह रीट अपने आप में एक संदेश है जिसे आपको चाधकन याद लखना होगा है ना आप लिखने के कारवाई के चाधकन तीर का निशान दे करके लिखेंगे यदि कोई सरकारी प्राधिकारी गलत संसाधनों का परियोग करते हुए जैसे गलत जाती प्रमान पत्र गलत उम्र प्रमान पत्र कॉमा गलत जर्म प्रमान पत्र या अन्य किसी भी संसाधनों के द्वारा सरकारी नौकरी की प्राप्ति करता है तो न्याले उसे इस रीट के माध्यम से कारण बताओ नोटिस जारी करती है जारी करती है तथा उसे डंड देती है अधिकार पिक्छा और उससे जो हुए महत्कुन पहलू जिसे आपको धान दखना होगा अगले रीट के और हम लोग जा रहे हैं ज्याद रखेगा और उससे रीट का नाम है प्रतिशेद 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 यहां भी नाम में ही अच्छी पावा है प्रतिशेद का अध क्या होता है प्रतिशेद का अध होता है प्रतिशेद का अध होता है प्रतिशेद का अध होता है मना करना है ना तो याद दखेगा छदगन यहां भी नाम में अच्छी पा हुआ है इस रीट के माध्यम से छदगन सरवोच न्याले या ओच न्याले अपने अधिनस्त अपने अधिनस्त निम्नन्याले को कोई भी ऐसा कारे करने से मना करती है जो की उनके अधिकार छहत्र से बाहर है छटगन अधिकारों का अतिक्रमन करना बिल्कुल गलत है हर बैक्ति के अधिकार सिमित किये गए हैं एक थानेदार का अधिकार उस थाने तक सिमित है एक S.P. का अधिकार जिले का पुलिस कप्तान होते है तो वो जीले का पुलिस का सरोच पताधिकारी होता है उसके भी अधिकार सीमित होते हैं डियाईजी के अधिकार अलग होते हैं अन्य पताधिकारीयों के अधिकार छेत्र को बनाया गया है चदगन जिसको हायार के सिस्टम भी कहा जाता है चदगन अधिकानों का अतिकरमा नहीं किया ज़सकता है चदगन यदि कोई बैक्ती अपराद करता है जिला न्याले उसकी जमानत अरजी को खारिज कर देती है अस्विक्रित कर देती है जमानत उसे नहीं मिल पाता वो अपनी जमानत याची का उच्छ न्याले में दायर करता है उच्छ न्याले में भी उसे जमानत नहीं मिलती है वो अपनी जमानत याची का सरोच न्याले में दायर करता है सरोच न्याले भी उसे जमानत देने से इंकार कर देता है क्योंकि उस पर हत्या के गंभीर आरोप है छटगन ऐसी स्थिती में जब सरोच न्याले उस बैक्ती को जमानत नहीं देता है और साल दो साल की अउधी में वह बैक्ती जब जेल में अपनी सजा काट रहा होका है तो वह निम्न न्याले में जज को पैसे देकर लोब देकर लालच देकर पैरवी करवाकर जमानत ले लेता है तो छटगन आप लोगों ने सुना होगा कि सरोच न्याले जिसे जमानत नहीं दे सकता है उसे उच्छ न्याले तो क्या निम्न न्याले कोई भी जमानत देने का अधिकारी नहीं होता है चादगन यह हमें सद्धान रखेगा क्योंकि सरोच न्याले इस देश का उच्छ तम न्याले है अंतिम न्याले है उस न्याले के बाद आप किसी में न्याले में अपील नहीं कर सकते हैं, आप केवल छमादान के लिए राश्पती के बाद आ सकते हैं, न्याले में सबसे अंतिम न्याले इस देश का है, सुप्रीम कोर्ट है, हाइस कोर्ट आफ इंडिया है, सुप्रीम कोर्ट, तो याद रख उस खोरी करके भेस्टाचार में सनलिप्त हो का छदगन यदि उस बैक्ति को अपराधी को जमानत दे देता है ऐसे में पूच न्याले या सरोच न्याले इसी रीट के माध्यम से पतिसेद के तहर निम्न न्याले को मना करते हैं कि तुमने ऐसा क्यों किया जबकि ये तुम्हा ये भी संदेश है आपके अधिकाड जहां तक सिमित हैं वही तक आप काम करें उसके बहार जाकर कि काम करना गयरकानूनी हो जाता है तो यहीं चीज़ है छटगन, पतिशेद जिसका आत होता है मना करना, तो मना किसको किया जाता है, निम्न नाले को, कौन मना करता है, उच्च नाले या सरोच नाले, क्यों मना करता है, जब निम्न नाले अपने अधिकारों का अतिक्रमन करता है, जब निम्न नाले अपने अध जान रखना होगा छादगन, बहुत-बहुत इंपर्टेंट पुस्टन है, यह भी प्रत्युक्ता परिक्षाओं के लिए, इस पर भी आपको पैने निगाया रखनी होगी, इसे भी ध्यान देना होगा, इसे भी मनंद करना होगा, छादगन, क्या सवाल आएंगे प्रत्युक सानों का अतिक्रमन करता है, तो सर्वच नंले या उच नंले, किस रीट के मध्यम से, उसे ऐसा करने से मना करेंगे, तो छादगन, अप्सन में देगा बंदी प्रत्यक्षी करन दूसरा अप्सन में देगा परमादेश तिसरा अप्सन में देगा अधिकार प्रिक्षा चोथा अप्सन में देगा प्रतिशेद प्रोहिबीसन क्या लगाईएगा चादगन प्रतिशेद आपका सही जवाब होगा ध्यान देज़ेगा चदगन पतिष्यद का आती होता है मना करना यानि सरोचनले या उचनले निम्न नियले को मना करती है कि तुम अपने अधिकाद छत्र से बहा जाके काम मत करो मैंने जिसके जमानत को अस्विकार कर दिया आकि तुम उसे जमानत कैसे दे सकते हो यERE तुमारे अधिकार च्छत्र में नहीं आता है इसे ही च्छदंगन आपको धान में रखना होगा मनन करना होगा याद रखना होगा अब लिखने की करवाही करेंगे लिखेगा च्छदंगन लिखे यदि निम्न नले अपने अधिकार छेतर से बाहर जाकर जाकर कारे करता है तो उच्छ नले या सरोच नले इस जीट के मर्ध्यम से उसे ऐसा करने से मना करते हैं मना करते हैं है ना यह जाकर पतिशेद जिसे आपको धान में रखना होगा अब पाँच में और अंतिम रेट की और हम लोग आ रहे हैं च्छदगन प्रेदी जो रेट है वह भी अपने आप में बहुत इंपॉर्ट है च्छदगन यह बहुत आशान से रेट है और यह दोनों आपस में कनेक्टेड यह और यह इसलिए आपको समझने में दिकत नहीं होगी छदगन जिस अधिकाल छित्र का उलंगन करने पर सरोच नाले या उच नाले निम्न नाले को मना करती है कि तुम्हें यह नहीं करना चाहिए है ना च्छदगन उथप्रेशन दीट के तहर सरोच नाले या उच नाले उसी विवादित मामले को अपने पास मंगा लेती है और कहती है अब मैं इसकी जाच करूँगा अब मैं इसका पूरा मैं इस मामले को देखूँगा और यह मामला निम्न नाले से अपने पास मंगा लेती है उसी विवादित मामले को छदगन जिस पर उसने पतिशेद के तहट मना किया था यानि पतिशेद और उत्परेशन छदगन एक दूसरे से रिलेटेड है एक दूसरे से बिलकुल जुरय हुए है यानि जिस विवादित मामले को काम करने से रोका गया था सरोच नाले या उच नाले के द्वारा उसी विवादित मामले को उत्परेशन के तहट सरोच नाले या उच नाले कहां मंगा लेती है छदगन निम्न नाले से अपने पास मंगा लेती है यानि वो निम्न नाले को कहती है कि इसी रीट के माध्यम से कि आब आप उस विवादित मामले को मेरे पास भेज दीजी है ना यहीं है छगन उत्परेशन गौर करेंगे छगन पतिशेद और उत्परेशन में यह संबंध है जिसे आपको धान में रखना होगा छगन लिखे गया उत्परेशन में लिखे सरोच नाले या उच नाले द्वारा द्वारा निम्न नाले को मना किये गए विवादित मामले को इस रीट के माध्यम से अपने पास मंगा लेती है तथा इस मामले की स्वैम जाज करती है करती है हो गया कम्प्रेट छगन वेरी गूड तो यह है छगन पाँच प्रकार के दीर्स या आदेश बंदी प्रतक्षी करन परमादेश अधिकार प्रिक्षा पतिशेद उत्प्रेशन यह आपको छगन न केबल प्रारंभी परिक्षाओं में है ना विविन प्रत्युक्ता परिक्षाओं के बलकि आपको मुख्री परिक्षाओं में भी जाए जेपेस्टी का मेंस लिखें यूपेस्टी का मेंस लिखें हर जगा पे करती है इसलिए आपको इस पर पैनी निगाह रखनी होगी छगन बहुत बहुत इंपारेटन कुस्टन है यह भी प्रत्युक्दा परिक्षाओं का एक अक्चीजों को ध्यान दें एक अक्चीजों को मनन करें एक अक्चीजों को चचादगन यार रखें है ना चचादगन 24 घंटे के अंदर कुलिस द्वारा किसी भी गिरपतार बैक्टी को न्याले में प्रस्तूत करना न्यायधीस के समक्ष प्रस्तूत करना मजिस्टेट के समक्ष प्रस्तूत करना किस रीट के माध्यम से होता है बंदी प्रत्दक्षी करन यदि कोई सरकारी प्राधिकारी अपने कर्टव्यों का निर्वहन कुन निस्ठा और इमांदारी के साथ नहीं कगा है तो नियाले उसे किस लीट के माध्यम से जो है आदेश जारी करती है तो वो हुगा परमादेश है ना यदि कोई सरकारी परादीकारी गलत संसाधनों का परियोग कर गलत जाती प्रमानपत्र गलत उम्र परमानपत्र गलत आई परमानपत्र गलत जन्म परमानपत्र या अनकिसी भी गलत संसाधनों का इस्तेमाल कर सरकारी नोकरी को प्राप्त करता है तो सरोच नहले या उच्छ नहले उसे किस लीट के माध्यम से ड़न देती है छात गयन अधिकार प्रिक्छा है ना यदि निम्न न्याले अपने अधिकारों का अतिक्रमन करती है अपने अधिकारों से बहार जाकर काम करती है कोई भी तरह का गलत स्टेप उठाती है तो उसे ऐसा करने से उच्छ न्याले या सरोच न्याले मना करती है पतिशेद, बहुत important है, सरोच नले या उच्छ नले दबहरा, निम्न नले को मना किये गए, रोके गए, पतिशेद किये गए मामले को, कि स रीट के मध्यम से, सरोच नले या उच्छ नले निम्न नले से अपने पास मंगा लेती है, तो रीट है उतपरेशन, है ना तो पतिशेद और उत्पेसर नहीं दूसरे से जोए हुए है जिसको आपको धान रखना होगा चादम क्या सवाल आएंगे इस पूरे टॉपिक से देगा खंड का को खंड का से मिलान करें खंड का में पांच रीट का नाम देदेगा चादम बंदी प्रतक्षी करन अधि नहीं बन पाएगा इसलिए पांचो रीट को चादगान एकदम सत्तू की तरह घोल करके पी जाए और WBC, RBC में दवा दीजे और पीछे जो सरी ब्रम है उसमें फेबी क्विक से चिपका दीजे ताकि रात को दो बजे भी कोई उठागर के पुछे कि बताओ परमादेश क्य है तो तुरन बोलिए यदि को सरकारी पदाधिकारी अपने कर्तव्यों का निर्वहन पूर निस्ठाओर इमानदारी के साथ नहीं करता है तो सरवच नाले या उच्छ नाले इस रीट के मार्धियम से उसे कारण बताओ नोटिस जारी करती है है ना तो चादगान याद कौन सा मिलान गलत है ऑफसर में देगा चादगन बंदरी प्रत्रक्षी करन डैस गिरफटार बैक्ती को सरसरीर 24 घंटे के अंदर नियाले में प्रस्तूत करना दुसरा देगा अधिकार प्रिक्षा किसी भी सरकारी पदाधिकारी द्वारा गलत संसाधनों का परियोग कर सर मादेश सरकारी परणाधिकारी द्वारा अपने कट्वगुण का निरमहन उनिस्टर्य मांदारी के साथ नहीं करना चौथधा देगा परतिशेद 3 निमननैले द्वारा अपने अधिकार छित्च से बहर जाकर काम करना 5 और पती हम करना पिद्षिऌ ज़्स्तवारा किसी व आले दुवरा किसी ब्यक्ती के जमानत को सुष्विकार कर लेना क्या उत्परशन के टाथ आता है? नहीं आता है उत्परशन में तो आता है कि उस विवादित मामले को सर्वोच नाले या उच नाले अपने मास मंगा लेता है जो निंदनयाले को मना किया गया था है ना इस तरह के प्रस्ट शाधकन आपको पुझे जाएंगे सिंगल सिंगल कोशन भी कुछे़गा. बंडी प्तकछी करन क्या है? परमादेश क्या है? अधिकार प्रिक्छा क्या है? उत्परेशन क्या है प्रतिशेद क्या है ऐसे कोशन भी आएंगे मिलान करे वाले भी आएंगे कौन सा कथन गलत है कौन सा कथन सही है ऐसे प्रसमी कुछ जाएंगे तो आपको इस टॉपिक पर जब तक प्रकाव नहीं होगी आपको जब तक अनुछेद 32 और 226 सरोच नाले कि यही बाचो रेट्स को जारी करता है तो यह सब चीजों को चादगन याद रखें मनन करें अध्यान करें प्रतियुक्ता परिक्षाओं के लिए बहुत-बहुत हेट कुछन है पैरनी निगाहें आपकी होनी चाहिए है ना नेक्स चादगन आगे लिखेंगे अनुछेद 33 33 क्योंकि 35 तक हम लोगों को पहना है चाहिए अधी तक 32 तक हम लोग जाने हैं 33 लिखेंगे चाहिए इसके तहर संसद मूल अधिकारों को बहाल करने है तू संसद मूल अधिकारों को बहाल करने है तू ससस्त्र बलों को ससस्त्र बलों को अधिकार प्रदान करती है क्या को सनाएंगे चाहिए पुछेगा संसद मूलिक अधिकारों को बहाल करने है तू डेश के ससस्त्र बलों जैसे सी आर प्याप वी असव है ना यह सब क्या है आई टी वी पी यह सब हमारे ससस्त बलना सम राइफल्स है इन समों को विशेश अधिकार देती है यकिस अनुछेद में है तो अनुछेद 33 में है है ना शादकन ज्यान दिजेगा नेस लिखेगा अनुछेद 34 आर्टिकल 34 लिखे इसके तहट सीना का साशन जिसे मिलिटरी रूल भी कहते हैं छादकन हम लोग जो कि आप आतकाल के दौरान लगता है सीना का साशन या माजसल लौग शेना का साशन या माजसल लगाया जाता है लगाया जाता है पुछेगा देश में सेना का साशन या माजसल लौग किस अनुछेद के तहट लगाया जाता है तो अनुछेद 34 के तहट लगाया जाता है छादगन ध्यान दखेगा अनुछेद 35 लिखे इसके तहट मौलिक अधिकारों को प्रभावसाली बनाने के लिए विधी निर्मान का अधिकार विधी निर्मान का अधिकार संसद का होगा होगा चादगन मौलिक अधिकारों को प्रभावसाली बनाने के लिए यदि किसी भी प्रकार की कानून की आउसकता होगी कोई भी कानून बनाने के जोरत होगी तो इसे कौन बनाएगा संसद को अधिकार दिया गया है संसद ही इस कानून को बना सकती है यकी सनुष्यद में है 35 में है इसे भी आपको धान रखना होगा छदगन हमारे देश में संसद सरोपरी है संसद सरोच मुकाम पर है और संसद को ही कानून बनाने का अधिकार भी दिया गया है संसद को ही सनिविधान संसोधन करने का भी अधिकार दिया गया है इसलिए छदग यह भी पत्योक्ता पर एक्षाओ में पूछे जाते हैं, इस पर भी आपको पैनी निगाहे रखनी होगी, इसको भी आपको ध्यान रखना होगा, इसको भी छादगन आपको मनन्ग करना होगा, तो यह है छादगन, एक बहुत महत्पून अध्याय का हम लोगों ने समापन किय जो कि पत्योक्ता पर एक्षाओ में निश्चित दोर पर पूछे जाएंगे, आपको इस पर पैनी निगाहे रखनी होगी, आपको इसको अध्यान रखना होगा, आपको इस पर मनन्द करना होगा, आपको एक चीजों का इस मनन्द करना होगा, ताकि पत्योक्ता पर एक्ष जो खाका और ताना वाना में ने प्रस्तूत किया है, इस सारे चीज़ों को आप याद रखें, सारे चीज़ों को मनन करें, सारे चीज़ों को अध्यान करें, है ना, अगली कक्षों में, पॉलिटिकल साइन्स से जोए हुए, इंडियन पॉलिटी से जोए हुए, भार्ती रा झाल झाल